आपको आपको आपके फेवरेट शो से जुड़ी जानकारी तो चलिए बात करते हैं टीवी सीरियल ये है चौहते की कहानी की तो एपिसोड की शुरवात होती है जब समराठ बहुत जादा परिशान होता है काश्वी की घपराहट देखकर और वो अपने रूम में एंटर होता पूछता है कि क्या तुम ठीक हो तब काश्वी यहां पर अपने आसु पहुशना शुरू करती है और अपनी फीलिंग्स को सच्छुपाने की खोशश करती है लेकिन लास्ट में काश्वी समराठ से कहती है कि मैं इस प्रॉब्लम में बहुत जादा फ़स चुकी हूँ और स समराठ यहां पर उसे प्रॉमिस करता है कि वो सारी उलजी हुई चीजों को स्मूथ करने में उसकी हल्प करेगा दिखाया जाता है कि समराठ जाता है चौक पर और काश्वी वहां पर मदद मांगती है प्रद्यूम्न और महिमा को एक दूसरे से अलग रखने के लिए साथ म काश्वी पूषती है कि क्या अर्जुन के साथ में तुम्हारा कोई कनेक्शन है क्यूकि मैंने तुम दोनों को साथ देखा था और वो जिस तरीके से तुम्हारी के ए्टा है उससे देखकर कि तो ऐसा लगता है कि काश्यूम्हारे लिए अर्जून के दिल में कुछ है । के पीछे से छुप करके सब कुछ देखूंगा और तुम्हें अर्जुन के साथ मिलानी की पूरी कोशिश करूंगा इधर महिमा रेडी हो रही होती है अल्दी सर्मेनी के लिए रोमिला आती है वहां पर और उससे पोक करती है महिमा को नैंतारा के खिलाफ इधर जैसे ही महिम को या प्रद्युम्न को तब ही वह कहता है कि अगर तुम प्रद्युम्न को प्यार करती हो तो तुम अर्जुन की जंदीगी क्यों खराब करना चाहती हो काश्वी अर्जुन से प्यार करती है तुम उसकी शादी क्यों नहीं करने देती है और नैंतारा भी यहां पर बहुत अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक शेय करना ना फूलें